हेलो गाइस, मैं सूरज राज अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में आपका स्वागत है दोस्तों। और आज की जो वीडियो रहने वाली है वो रहने वाली है हमारी मैथ की। तो यदि आप एनटीपीसी या फिर ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं, पेपर देने वाले हैं, दिसंबर में आपका एग्ज़ाम है, तो मैं आपको बता दूँ कि मैं आपको देखिए, यदि आप एग्ज़ाम को पास करना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं लेके आ रहा हूं आपके लिए बहुत ही मस्त मस्त क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। प्रीवियस ईयर के पेपर जो बार बार पूछ रहा है एग्जामर, उन क्वेश्चनों को मैं रिपीट करूंगा, उन क्वेश्चनों को मैं कराऊंगा। तो एक हज़ार क्वेश्चन का टारगेट है, एक हज़ार क्वेश्चन को आपने कर लिया तो मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपको वर्दी मिलकर रहेगी, ठीक है ना। तो आपको जॉब मिल जाएगी, ठीक है ना। आप किसी की तैयारी कर रहे हैं मैथ की और रीजनिंग की, मैं आपको इतना पक्का कर दूंगा कि आप सोच भी नहीं सकते। बस जो क्वेश्चन कराऊंगा वो सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कराऊंगा, जो बार बार चार चार पांच बार बार रिपीट हुए हैं उन क्वेश्चनों को कराने वाला हूं। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Paper Hacker यूट्यूब चैनल को अपने दोस्तों में भी बता दीजिए, ठीक है। तो चलते हैं, स्टार्टिंग करते हैं इस वीडियो को, ठीक है ना दोस्तों। तो क्या रहने वाली है, देखिए क्वेश्चन आपके सामने है और इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग आसानी पूर्वक देंगे। देखिए क्वेश्चन की यदि मैं बात करूं तो क्वेश्चन वही कराऊंगा जो एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ मैं आपको बता दूं, जैसे कि यहाँ सिंपली बता दूं, इस क्वेश्चन को ही पढ़ें तो यहाँ दे रखा है कि दो संख्या का योग कितना देखें, आप देख सकते हैं आरआरबी ग्रुप डी, ठीक है ना, 17 सितंबर 2018 के सेकंड शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो पिछले साल ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो उन सारे क्वेश्चनों को कराने वाला हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ दे रखा है दो संख्या है उनका योग मान लेते हैं, मतलब कोई भी दो संख्या होगी, एक संख्या ए मान लेता हूं और दूसरी संख्या बी होगी, उन दोनों का योग मतलब कि जोड़ है वो 9 दे रखा है। उसके बाद उन्होंने कहा उनका व्युत्क्रम उन्हीं संख्या का, मतलब ये मैं एक समीकरण मान लेता हूं। साथ ही साथ यहाँ देखिए व्युत्क्रम का मतलब होता है एक बटे ए प्लस योग की बात कर रहा है तो बीच में मैं योग लगा दूंगा, जोड़ लगा दूंगा, और एक बटे बी बराबर कितना दे रखा है, एक बटे दो दे रखा है। समीकरण में दो मान लेता हूं, इस समीकरण को मैं सॉल्व करता हूं तो कितना आ जाएगा, इसको इसको साथ गुणा करता हूं तो देखिए ये आ जाएगा ए प्लस बी बटे कितना आ जाएगा ए बी, ठीक है ना, और बराबर कितना आ जाएगा एक बटे दो आ जाएगा। अब यहाँ देखिए क्या दे रखा है मेरे प्यारे दोस्तों, वो दे रखा है भाई ए और बी बराबर दे रखा है नौ, तो मैं ऊपर वाले की जगह पर कितना लगा दूंगा भाई नौ लगा दूंगा। तो मैं ऊपर जगह कितना लगा देता हूँ नौ लगा देता हूँ, और ए बी मैं ऐसे ही लिख दूंगा, और बराबर जो दो है एक बटे दो एक बटे दो ऐसे लिख दूंगा, इसकी इसके साथ गुणा करूंगा, इसके साथ इसको गुणा करूंगा तो ए बी जो बराबर आ जाएगा वो मेरा आ जाएगा अट्ठारह। देखिए मतलब कि ए और बी बराबर अठारह और ए प्लस बी बराबर नौ है, तो वो ये कह रहा है कि गुणा करके ऐसी कौन सी दो संख्या है जो गुणा करके 18 कर आ जाए, और ऐसी कौन सी संख्या है वो ही दो यदि हम जुड़े तो 9 आ जाए। आंसर हमारा आराम आराम से आने वाला है। यदि मैं देखिए पहली संख्या ए मान लेता हूं और दूसरी संख्या को देखिए पहली संख्या को 6 मान लेता हूं और दूसरी संख्या को 3 मान लेता हूं, तो 6 और 3 9 होता है 9, और 6 और इंटू तीन की बात करूं तो होता है अठारह।
तो मतलब क्या है, ये वाली समीकरण है जो दूसरी वाली हमारी जो तीसरी समीकरण आई है और पहली समीकरण हमारी संतुष्ट होती है, मतलब कि ये वाली 9 आ जाती है और ये 18 आ जाती है, ठीक है ना। तो ये मतलब कि दो संख्या कौन सी, पहली संख्या ए होगी, मतलब ए बराबर कितना होगा भाई, ए पहली संख्या 6 होगी और दूसरी संख्या 3 होगी, ठीक है ना। तो यहाँ देखिए, यहाँ कह रहा है एक संख्या होगी, तो एक संख्या यहाँ 3 तो दे नहीं रही है इनमें, तो 6 दे रखी है, तो 6 ऑप्शन नंबर बी होगा, हम लगा के चले आएंगे, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन को ऐसे ही करेंगे, बाकी कोई ये देखिए ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने का यही तरीका है, बाकी और कोई तरीका नहीं है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का भी आंसर आप देंगे, मुझे लगता है इस क्वेश्चन का भी आंसर आप बहुत अच्छी तरीके से देंगे। इस क्वेश्चन को देखिए, ये कह रहा है कौन सी संख्या, कौन सी संख्या 4 से पूरी तरह विभाजित है। भाई इस क्वेश्चन को हम देखते ही कर देंगे और ये भी देख सकते हैं कि ग्रुप आरआरबी, देखिए ये आरआरबी ग्रुप डी में ये 17 सितंबर को ही सेकंड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन है। इसी पेपर जो हुआ था उसमें ही क्वेश्चन पूछा गया है। वो पूछा गया है कि कौन सी संख्या 4 से पूरी तरह विभाजित है। मैंने आपको नियम भी लिखा रखे हैं कि जब 2 की बात करें तो लास्ट के 2 अंक देख लेना है, वो 2 से कट रहे हैं नहीं कट रहे हैं, और 4 की बात करें तो लास्ट के 2 अंक देखना है, पहला और 2 अंक, ये 2 अंक देखना है, ये 4 से कट रहे हैं नहीं कट रहे हैं। यदि मैं देखिए 4 से 54 की बात करूं, 4 एकम 4 14, ये नहीं कटेगा, बिल्कुल नहीं कटेगा। 54 क्या 4 से कट जाएगा? नहीं कटेगा। 4 एकम 4, यहाँ 4 3 7 36 होते हैं और 4 चौक 36, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या है, ये देखिए 76 की बात करूं, ये कितने 4 से कट जाएगा। देखिए मैं ये 76 की बात करूं, 4 से यदि काटूं तो 4 एकम 4 होता है और यहाँ 36 हो जाता है, तो ऊपर कितने बचेंगे भाई 36, और 4 से 36 कट जाते हैं, 4 से 36 कट जाएंगे ना। और देखिए और ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर तो हमारा कट गया, अब वो कह रहा है विभाजित है तो यही संख्या विभाजित है तो 4 से कट गई, तो ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बी रहने वाला है। इसका आंसर क्या रहने वाला है, बी रहने वाला है, वो रहेगा आपका 6542176। तो ये हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। आप देखिए चुटकियों में क्वेश्चन करेंगे, अब थोड़ी स्पीड बढ़ा रहा हूँ भाई, थोड़ी स्पीड बढ़ा रहा हूँ, आपके ऊपर डिपेंड करता है, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ना, वरना इन क्वेश्चनों को टाइम नहीं लगेगा क्वेश्चन करते हुए सॉल्व, ठीक है ना। बस बस देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है और तीसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि 276x और 1 को 3 से विभाजित करने पर x के स्थान का योग कितना होगा। भाई योग पूछ रहा है। देखिए यदि मैं बात करूं, यहां देखिए दे रखा है 2 7 6 और x दे रखा है और 1 दे रखा है, इसमें मैं कितने 3 से विभाजित मतलब 3 से भाग करूं तो क्या आपको पता है 3 का नियम क्या होता है। देखिए 3 6 और 9 का नियम जो होता है वो होता है सभी संख्या का योग कर लो, इन जितनी भी संख्या है उन सभी संख्या का योग कर लो और जितने के जितने भी जिस संख्या से विभाजित करने के लिए उस संख्या से काट दो, वही उसका। और उसके बाद कह रहा है योग, उनका संख्या का योग जो कट रहा है बार बार, यहाँ x की जगह हम कितनी कितनी संख्या रखें, जो जो संख्या रखेंगे उन सभी संख्या का योग करेंगे, ठीक है ना, संबंधित मानों का योग कर रहा है। तो देखिए मैं यदि बात करूं इन सब संख्या को जोड़ता हूं, इन, इन तीनों को, देखिए सात और दो होता है नौ, नौ छः होता है पंद्रह, पंद्रह और एक होता है सोलह, तो इन संख्या का होगा सोलह मान। और प्लस एक्स के जगह पे मैं कौन कौन से मान रखूं जो तीन से विभाजित हो जाएगा। यदि मैं दो रख देता हूं, एक्स के पहले मैं दो रखता हूं, दो रख के देखता हूं तो कितना हो जाएगा अठारह, छः सोलह और दो अठारह हो जाएगा। अठारह क्या है, अठारह छः तीन से कट जाएगा, तो मेरी संख्या पहली हो जाएगी दो। उसके बाद मैं कितना रख के देखता हूं भाई, उसके बाद रख के देखता हूं मैं पाँच, क्योंकि अंतर उसके बाद में कौन सा रख सकता हूं जो तीन से कट जाएगी, तो मैं तीन का अंतर ही रखूंगा। अठारह और पाँच कितना होता है अठारह, सॉरी सोलह और पाँच कितना होता है, सोलह पाँच होता है इक्कीस, तो मतलब क्या है इक्कीस, तो इक्कीस भी हमारा क्या होता है इक्कीस है, वो भी हमारी कितने से कट जाएगी भाई, वो हमारी जो इक्कीस है वो तीन से कट जाएगी, ठीक है ना। जब तीन से कट जाएगी तो एक संख्या पाँच, पंद्रह पाँच हो जाएगी। और उसके बाद यदि मैं अगली संख्या कौन सी रख सकता हूँ, आठ रखूंगा। जब मैं देखिए सोलह और आठ रखता हूँ चौबीस, और चौबीस कितना तीन से कट जाएगी, तो ये तीन संख्या है जो क्या है, तो इसी प्रकार से मैं और भी संख्या रख सकता हूँ, लेकिन यहाँ देखिए क्या रखा है, इन सभी संख्या को जो जो संख्या मान रखे उनका योग कितना रहने वाला है। इन संख्या का यदि योग करता हूँ तो सात सात चौदह और एक पंद्रह, तो ये तीन संख्या का योग पंद्रह आया। और यहाँ देखिए पंद्रह बारह इक्कीस, ठीक है ना, तो ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बी रहने वाला है, जो पंद्रह योग पूछ रखा है, तीनों संख्या का योग क्या रहने वाला है, वो रहने वाला है पंद्रह। तो ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर फटाफट दे दीजिए। इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सी संख्या छह से विभाजित है। तो ऐसी कौन सी संख्या है जो छह से विभाजित है, आप बताना है भाई। छह से संख्या मैंने कहा भाई दो चार छह। देखिए जब भी मैं छह से कहा था तो मैंने क्या कहा भाई तीन और छह और नौ की जब बात आ जाए तो आपको सभी संख्या को ऐड कर लेना है, इन सभी संख्या को जोड़ना है, और जोड़ने के बाद जो भी संख्या से डिवाइड करने के लिए, जैसे छह से कह रहा है तो छह से भाग कर दो भाई आंसर होगा। तो देखिए यहाँ मैं ऐड करता हूँ तो कितना होगा, तीन तीन छः और छः छः चार होता है दस और सोलह, सोलह क्या छः से कट जाती है, नहीं कटेगी, ये ऑप्शन नहीं होगा। इसी प्रकार से मैं इसको जोड़ता हूँ तो पाँच और एक छः, छः चार दस और अठारह, अठारह के छः से कट जाएगी, तो भाई अठारह वो है छः से कट जाएगी, छः तीन अठारह होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है बी, तो इसका आंसर ऑप्शन बी है, बाकी कोई भी नहीं कटेगा, इनको भी जोड़ सकते हैं आप। देखिए पाँच और एक छः, छः चार दस, दस और चार चौदह, चौदह छः से नहीं कटेगी। यहाँ देखिए पाँच और एक छः, छः चार दस और जीरो, मतलब कि दस का छः से कट जाएगी, ये भी नहीं कटेगी। तो ऑप्शन हमारा क्या रहने वाला है बी, जो अठारह हमारे वह है वो ऑप्शन नंबर बी रहने वाला है। फटाक से आप लगा के चले आएंगे, फटाफट लगा के चले आएंगे। देखिए फास्टली क्वेश्चन को करना है। इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन का भी आंसर आपको देना है। यहाँ क्वेश्चन देखा निम्न में से कौन सी संख्या नौ से विभाजित है, आपको ये बताना है नौ। देखिए मैंने कहा भाई नौ से, ये भी आप देख सकते हैं आरआरबी ग्रुप छह दिसंबर को पूछा गया क्वेश्चन है और ये अठारह की सेकंड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए मैं क्वेश्चन आपको बुक करा रहा हूँ जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपको जॉब दिला के रहूंगा, ठीक है।
तो याद रखिए। और इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ कह रहा है निम्न से कौन सी संख्या 9 से विभाजित है। 9 से विभाजित की मैंने बताया भाई, पहले भी रूल बता चुका हूँ, 9 6 3 3 6 9 की जब बात करें तो सभी संख्या को क्या कर लीजिए, ऐड कर लीजिए। इन सभी संख्या को आपस में क्या है, ऐड कर लीजिए, और जो भी संख्या से विभाजित की बात कर रहा है उसी संख्या से उसे क्या है, उस संख्या को भाग कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। तो देख लीजिए, देख लीजिए, मैं आपको बताने वाला हूं। अब देखिए यहाँ सभी पहली संख्या को मैं ऐड करता हूं, इनको ऐड कर लीजिए। तो देखिए नौ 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 तीन कितने होते हैं, नौ नौ होते हैं अठारह, अठारह और दो बीस और तीन तेईस। तो भाई तेईस के नौ से कट जाएंगे, भाई नहीं कटेंगे, नौ तीन सत्ताईस होता है तो ये नहीं कटेंगे, तो ऑप्शन नंबर गलत होगा। दूसरा देखिए यहाँ नौ दूनी अठारह, अठारह और पाँच कितने होते हैं, अठारह और पाँच की बात करूं होते हैं तेईस और एक चौबीस, चौबीस के नौ से कट जाएंगे तो ये भी नहीं कटेंगे। इसको देखिए यहाँ कह रहा है भाई, देखिए ये कितने हो गए नौ, सात दो नौ, नौ दो अठारह, अठारह और तीन, अठारह और तीन होते हैं इक्कीस, इक्कीस के नौ से कट जाएंगे, नौ दूनी अठारह, ये भी नहीं कटेंगे। तो ये क्वेश्चन को देखिए लास्ट वाले को देखिए, यहाँ कह रहा है भाई, यहाँ देखिए तीन और तीन कितने होते हैं छः, छः और एक सात, और सात और दो कितने होते हैं नौ, और नौ प्लस नौ कितने होते हैं भाई अठारह, और अठारह क्या होते हैं नौ से कट जाते हैं, अठारह कितने होंगे भाई नौ से कट जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर जो रहने वाला है वो हमारा रहने वाला है D, option number D is right रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो लास्ट इस वीडियो क्वेश्चन है, मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आता हूँ जो एग्जाम में आ चुके हैं, उन्हीं क्वेश्चनों को Suraj Raj paper hacker YouTube channel से आपको कराते हैं। तो यहाँ देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सी निम्न, देखिए हमारी प्रैक्टिस सेट भी चल रहा है ग्रुप डी का, तो आप उसे अटेंड करिए। यहाँ कह रहा है निम्न में से कितनी संख्या एक सौ पिछहत्तर से पूर्ण विभाजित है। भाई एक सौ पिछहत्तर से पूर्ण विभाजित की बात कर दी, आप देख सकते हैं ये रेलवे एनटीपीसी ऑनलाइन परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है जो तीन मई को दो हज़ार सोलह के थर्ड पाल, थर्ड पाली में, मतलब सेकंड थर्ड शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया है। एक सौ पिछहत्तर, आप कहेंगे यार एक सौ पिछहत्तर से मुझे कोई रूल ही याद नहीं है, तो जब भी एक सौ पिछहत्तर की जब मेरे दोस्तों बात आ जाए तो एक सौ पिछहत्तर को क्या एलसीएम ले लो, मतलब कि क्या एलसीएम मत लो या फिर उसे क्या डिवाइड कर लो, कितने भागों में से डिवाइड कर सकते हैं। तो यदि मैं बात करूं पाँच से तो पाँच हम पच्चीस, पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा और पाँच सत्ते पैंतीस हो जाएगा, और पाँच से फिर काटूंगा पाँच सत्ते पैंतीस, मतलब कैसे पाँच इंटू पाँच इंटू सात में से डिवाइड कर सकता हूँ। तो याद रखिए मैंने पाँच का रूल क्या बताया था, जिसके लास्ट में पाँच हो, जिसके अंक में जीरो या पाँच हो वो पाँच से डिवाइड होगा। तो सब में देख सकते हैं जीरो पाँच है तो ये तो पाँच से डिवाइड हो गए हो गई सारी संख्या। अब मेरे के पास कितना बचा है, वो बचा है सात संख्या। ऐसी कौन सी संख्या जो सात से डिवाइड होगी, इनमें से सात से डिवाइड होने वाली संख्या को निकाल लीजिए, आंसर आपके सामने होगा। सात से डिवाइड होने वाली संख्या को निकाल लीजिए, आंसर आपके सामने होगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आप उन क्वेश्चनों को आसानी पूर्वक निकाल सकते हैं। तो पूर्ण विभाजित है, देखिए पूर्णता से विभाजित हो, कितनी ऐसी संख्या है जो पूर्णता से विभाजित होंगी। तो यदि मैं बात करूं संख्या उनके बाद गिन लेना है, तो देखिए सात से विभाजित पहली संख्या होगी, सात से पचास पाँच सौ कट जाएंगे, नहीं कटेंगे। उसके बाद में देखिए आठ सात एकम सात और कितना बचा यहाँ सत्रह हो गए, सत्रह फाइव और देखिए सात दूनी चौदह पैंतीस, ये कट जाएगी, एक संख्या ये हो गई। उसके बाद में यदि मैं दूसरी संख्या की बात करूं तो देखिए पंद्रह पिछहत्तर है, पंद्रह पिछहत्तर के सात से कट जाएंगे, देखिए सात दूनी चौदह, एक सत्रह, ये भी कट जाएंगे, बिल्कुल कट जाएंगे। उसके बाद में ये वाले क्वेश्चन को देखिए उन्नीस और पंद्रह कट जाएंगे क्या सात से? मैं सात से यदि भाग करता हूँ इसमें तो कट जाएंगे। या देखिए उन्नीस और पंद्रह को मैं भाग करता हूँ क्या सात से तो कट जाएंगे? नहीं कटेंगे, नहीं कटेंगे तो इसको हटा दीजिए, ये नहीं होगा। उसके बाद में इसको देखिए छब्बीस पच्चीस को देखिए, छब्बीस पच्चीस को आप देखिए छब्बीस और पच्चीस दे रखा है, यदि मैं सात से डिवाइड करूंगा सात तीन इक्कीस होता है, कितने बचे इक्कीस और बचे चार, सॉरी पाँच, और होगा बावन, और इतना हो गया, ठीक है बावन पाँच, और यहाँ देखिए सात सत्तर उनचास और सात सत्तर उनचास बचे तीन होगा पैंतीस, सात पंजे पैंतीस, ऑप्शन नंबर ये कट जाएगा, कौन से छब्बीस पच्चीस, यार ये वाला कट जाएगा। उसके बाद में देखिए ये वाला, ये वाला क्वेश्चन भी नहीं कटेगा। उसके बाद में तेईस पच्चीस देखिए, तैंतीस पच्चीस को देखिए, देखिए अट्ठाईस और अट्ठाईस, उसके बाद पाँच बचे हो गए बावन, और ये भी कट जाएगा। उसके बाद में तिरपन देखिए, और यहाँ देखिए ये, ये आपका नहीं कटेगा। तो ऑप्शन कितनी संख्या है एक दो तीन चार, ये एक देखिए दो संख्या ये हो गई और एक संख्या ये, एक संख्या ये, कितने हो गई चार। चार ऐसी संख्या है जो क्या है एक सौ पिछहत्तर से पूरी तरीके से डिवाइडेड है। तो ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला ए, आप ए लगा के चुपचाप चले आएंगे और यही इसका राइट आंसर है। किसी को कोई डाउट कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो आपको कैसे लगी एक बार जरूर बताना है और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा देना है। मैं हर दूसरे घंटे पर आपकी मैथ की मिलती रहेगी, हर दूसरे घंटे पर। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।